हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमिय लीग मैच का हम प्रिव्यू करने वाले हैं वो खेले जाएगा लिवरपूल वर्सेस ब्रेंटफर्ट के बीच तो गाइस लिवरपूल आप जानते हैं प्रीमिय लीग का टॉप क्लब मने जाते हैं जब प्रेंटफर्ट भी अपना पहला मैल 2-1 से पहले सके जीती जो उनकी साइट से गोल्स है वो वीशा ने एक एक स्कोर किये थे अब इस वाले मैच की बात किया है इम मैच लिवरपूल के होम में होने वाला है और अगर आप देखेंगे तो ब्रेंटफर्ट से लिवरपूल फार फार बेटर टीम है ओवराल क्वालिटी में फार बेटर है दूसरा होम में उनको हरा बना वैसी बहुत टफ होता है तो मैं यहाँ पे एक क्लियर कर लिवरपूल फिवर की टीम ले जाने वाले हूँ अब गाइस सबसे में चीज इस मैच की लाइनप आने के बाद जो भ आते डिरेक प्रोवेबल लाइनप पे और पहले हम स्टार्ट करते हैं लिवरपूल से तो यह फेवरेट्स हैं अभी मैं इनके मैच्जियम यानि कि मैं स्यान प्लियर लिवरपूल के इपिक करने वाला हूँ तो लिवरपूल की प्रोवेबल लाइन पे नज़र डालते हैं एलिसन बैकर होने वाले इनके गोलगी बर, चार इनके डिफेंडर होंगे, अलेक्जेंडर अनॉल, कॉनाटे, वेंडाइक, एंड रोबर्टसन, अब गाइज, इस मैच में लिवरपूल का अच्छा क्लिंशिट का जान से उनके घर में हो खेलने हैं, मुझे परसनली बहुत ज़्यादा नहीं लग रहा, बट आ सकती है, तो मैं मैं मैक्जिमम डिफेंडर इनके लियाओंगा, चारो तो मैं नहीं पिक कर रहा हूँ, लेकिन मैं चारो में कोई तीन डिफेंडर पिक कर रहा हूँ, और जो मेरी टॉप त्री जोईज है वो है, अलेक्जंडर अनौर, वेंडाइक और रोबर्टसन, अब आप जानती हैं इनके फूल बैक्स कितने अटेकिंग हैं, दोनों अलेक्जंडर अनौर रोबर्टसन अटेक बहुत करते हैं, दोनों डिफेंसियाग भी करेंगे, जबकि जो वेंडाइक हैं, यह तो लीडर हैं, डिफेंस के कैप्टन भी हैं, हेडर में सॉलिडर अडिफेंसियाज अच्छे हैं, पासिस बहुत करते हैं, तो इस वैसे मैं इन तीन डिफेंडर को लेगिया, फिलाल के लिए मैं कौनाटे को इग्नोर कर रहा हूँ, तो मैं अलेक्जंडर अनौल, वेंडेग और रोबर्टसन को विक करके चल लाओं, ग्रावनबग और में कैलिस्टर डिफेंसिव इट्पिल में या डबल पीवेड रोल में खिलिंगे, फिलाल मैं दोनु को इग्नोर कर रहा हूँ, लास यान हम क्लॉप के अंडर में मैं कैलिस्ट को इगनोर कर रहा हूँ, बढ़ आप जानते हैं कितनी इक्वालिटी है में में कैलिस्टर लिफेंसिद के इंदर कभी भी गोल अससपी बी 메ानघंसिद को ले सकते हैं, तो अगर आपको कोई लेना है, आप मैं कैलिस्टर ले सकते हूँ, फिलाल मैं दोन्ओं ग्राउन बग और मैं केलिश्टर को इग्नोर कर रहा हूँ बगी जो अटेकिंग 4 है मैं चारों को लूँगा मोज साला, डियागो जोटा, लुईर डियाज है शोबस लाए, साला बदाने के जरुबत निया टेलिसमैन है लिवरपूल के पहले मैच में फिर से गोल मार दिया है पेनालिटी टे करें, क्लियर कट केप्टन से ऑप्सन हैंगे जोटा अंडर नियू मैनेजर थ्राइफ कर रहे है प्री सियन बहुत अच्छा गया था पहला मैच बहुत अच्छा गया है ब्रेंटफर्ट का डिफेंस भी उतना सॉलिड नहीं है ये भी मश्पिक है डियास कभी भी गोल असिस कर सकते है ये भी मश्पिक है और शौबस लाई भी इनके अंडर में एडवांस रोल में खिल ले है तो ये भी मश्पिक हुने आले है ये भी कभी भी under new manager number 10 roll या whole player as a whole player खिल लें तो ये भी कभी भी goal assist कर सकते हैं तो जो अटेकिंग 4 है साला, शौवसलाई, डियाज और जोटा मैं इंग चारों को ही विक करके गया हूँ अब यहाँ पर आप चाहे एक risk ले सकते हैं में भी किसी को लगता है डियाज सावसलाई में कोई एक flop होगा तो उसको अटा के चाहे तो मैं के लिश्टर ले सकते हैं पर अभी मैं ये change नहीं करने वाला तो ये लिवरपूल की 11 थी फिलाल जो मैंने आसे प्लेयर्स पिक के तीन में defender लेगिया अलेक्जेंडर अलनोर्ट, वेंडाइग और रोबर्टसन इसके लाँ मैं साला, शौवसलाई, लुइस डियाज और डियागो जोटा को भी करके गया हूँ बगी गाईज, जो इनकी वेनल्टी हो मोसला ही लेते हैं, और ये लिवरपूल के पहले मैच के अभी सियन के stat हैं, आप ये stat देख सकते हूँ अब हम बात कर लेते हैं, जो हमारा आज का अपोनेंट है, ब्रेंटफर्ट की, तो फ्लेकन होने वाले हैं इनके गोलकीबर, आई तिंग लिवरपूल बहुत अटेक करने वाली है, तो मेरे गोलकीबर फ्लेकन रहेंगे, अब इस मैच में एक्सपेक्टेड है, बैक 3 जा सक सकते हैं, कॉलिंस, पिनक, एन आयर, इसके लावा जो राइट पिंग वैकों के रूसलेब, ये जो चार प्लेयरे आपको चारो डिफेंस सेक्टन में मिल जाएंगे, फिलाल मैं ब्रेंटफर्ट का कोई भी डिफेंडर नहीं ले जा रहा, क्योंकि उसका रीजन यह है, दोनु यह हेडर में भी गोल मार सकते हैं और दोनु डिफेंस सेक्ट हैं बट अभी मैं ब्रेंटफर्ट का कोई भी डिफेंडर लेके नहीं गया, अब जो इनका डिफेंसिव इटफिल हैं, नूरगाड मैं उनको ले रहा हूँ, मैं एक्स बैक कर रहा हूँ, नूरगाड यह ज़्यादा दिखा पाते हैं, नहीं तो विदाउट दबॉल यह बहुत ज़्यादा इंपेक नहीं टाल पाते हैं, इस वैसे अभी मैं यांसन और साथ मैं यानेल दोनु को एक्णोर कर रहा हूँ, सेम विद लूइस पॉर्टर इन्होंने भी कुछ खास किया हैं, दूस उसमें इन दोनु का ही कुछ ना कुछ contribution रह सकता है, तो मैं Branham Bomo और यहान विशा को ले रहा हूँ, और most probably Mbomo अब इनके penalty टेकर भी हूँगे, क्योंकि Ivan Tony जो है क्लब छोड़के जाने वाले हैं, इस वैसे Mbomo और ज्यादा मस्ट भी को आते हैं, बड़ अगर आब sure है, Brentford यहाँ पे गोल नहीं मारेगी, तो आप विशा अठाके चाहे, तो यांसन या जालेंड पे किसी को ले सकते हो, बड़ अभी मैं दोनु Mbomo और विशा को लेके गया हूँ, तो यह Brentford की 11 थी, फिलाल जो मैंने आसे प्लेयर्स पिक की है, मैं इनके गोलगीवर फ्लेकन ले ग मैं लिखना भूल गया, लेकिन मैं 3-1 या 3-0 Liverpool विक्टरी के साथ जा रहो हूँ, तो फिलाल यह मेरी Demor of Team है, गोलगीवर मैंने Brentford से लिए फ्लेकन, तीन मैं Liverpool के defender लेगिया, Alexander Arnold है, Robertson है और Vendai के, मिट फिल में मैं Mbomo और Nurgaard लेगिया, और वहाँ से मैंने पिक किया है, ड उससे एक प्लेयर को अटागे चाहे, तो मैं Callister के साथ जा सकते हो, दूसरा, अगर आप शोर है Brentford इसको नहीं करेगी, तब आप वीसा अटागे मिट फिल में Jansson या यानेल्ड में किसी एक को विक्कर के चल सकते हूँ, बागी मैं बहुत जादा चेंजेस नहीं करने वाला कैप्टम से के क्लियर कट अप्सन साला थे मैंने उनको दिया है, वीसी मैंने जोटा को दिया है, विकॉज अंडर न्यू मेनेजर है काफी इंप्रेसिव लग रहे हैं, बाट एक परसेंट आपको लगता है फ्लॉप होंगे, क्योंकि ये फुल नाइंटी नहीं केलते हैं, स तो अभी ये मेरी demo of team थी, updated जो भी final team होगी वो आपको मिलेगी हमारे telegram चैनल में, तो मेरे telegram चैनल का link आपको या तो मिल जागा description box में, या आपको मिल जागा top in comment में, join कर लिजिए.